नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा दैनिक भास्कर का ऑफिशियल न्यूज़पेपर है जो कि सिंगरौली का है। ये आज का डेट का है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सिंगरौली भास्कर का है ये, मंगलवार 18 जनवरी 2022। यहाँ पर जो ncl में भर्ती हो रही है उसी के बारे में यहाँ पर जो न्यूज़ निकल कर आया हुआ है और आप लोगों के लिए क्या हो सकता था काफ़ी अच्छा, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले है कि संविदा भर्ती में ncl ने ओबीसी वर्ग को 27% आरक्षण नहीं दिया तो होगा विरोध। तो ये लोग अब विरोध पर भी उतरे हैं। यहाँ पर देखिए backward class coal employees welfare association ने चेतावनी दी है। ncl में सेवानिवृत्त ऑपरेटर्स की संविदा भर्ती के लिए 307 पदों के लिए जो आवेदन मांगे गए हैं, इसमें निम्न अनुसार सभी वर्गों को नियमानुसार आरक्षण दिए जाने का भरोसा दिया गया है। उसके बावजूद backward class OBC coal employees welfare association ने 27% आरक्षण की मांग करते हुए विरोध करने की चेतावनी दे दी है। ठीक, और इसके बाद यहाँ पर कहा गया है कि संगठन के महामंत्री जय बहादुर सिंह यादव ने कहा है कि यदि नियमों का उल्लंघन किया जाएगा तो वे कोर्ट जाने में भी परहेज नहीं करेंगे। ncl प्रबंधन ने 16 से 31 जनवरी के बीच जो सेवानिवृत्त हेम ऑपरेटर उन इच्छुक ऑपरेटर से आवेदन मांगे जो तीन वर्ष पूर्व से रिटायर हो चुके हैं। तो तीन वर्ष पहले जो रिटायर हो चुके थे, अब उनको क्या है कि ये लोग भर्ती पर ले रहे हैं। अब देखिए अभी जो इन लोगों का जो ड्राइविंग टेस्ट हो रहा है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, क्या-क्या दिक्कतें इनको आ रही हैं कि जो लोग छोड़ चुके हैं उनको फिर से स्टीयरिंग पकड़ा रहे हैं तो वो संभाल भी नहीं पा रहे हैं, क्योंकि तीन साल हैबिट छूट चुका है। तो मतलब कौन-कौन सी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। मेडिकल हम देख सकते हैं यहाँ पर आगे लिखा है कि मेडिकल रूप से फिट ऑपरेटर्स को एक वर्ष के लिए संविदा नियुक्ति पर रखा जाना है। इसके लिए नोटिफिकेशन में ओबीसी कैटेगरी के 27% आरक्षण की मांग की गई है। यह अलग बात है कि संविदा भर्ती के लिए कोल इंडिया की गाइडलाइन के अनुसार ही नियम लागू किए जाने हैं। तो देखिए यहाँ पर कोल इंडिया लिमिटेड ने जो अपना नियम लागू किया था आरक्षण का, उसमें तो सेम टू सेम उसी प्रोसेस से चल रहे हैं, लेकिन ये लोग मांग कर रहे हैं कि हमें 27% ओबीसी में छूट चाहिए। ठीक, और यहाँ पर कहा गया है कि एसोसिएशन के द्वारा ओबीसी वर्ग को वाजिब हक नहीं मिलने पर भर्ती में रोक लगाने के लिए न्यायालय जाने की मंजूरी जताई गई है। और ये हो गया। बाकी यहाँ पर देखिए जो लोग ऐसे हैं, यहाँ पर कहाँ गया, यहाँ पर देखिए चालक पद के अभ्यर्थियों को वाहन चलाने की दक्षता को भी परखा गया। अब यहाँ पर देखिए जिला न्यायालय में चतुर्थ श्रेणी के ग्यारह पदों के लिए साक्षात्कार की प्रक्रिया पूर्ण। अब यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि जिला न्यायालय के रिक्त चतुर्थ श्रेणी पद के लिए आए शेष अभ्यर्थियों का साक्षात्कार रविवार को भी जारी रहा। दो दिवसीय उक्त साक्षात्कार कार्यक्रम के लिए जिला न्यायालय सहित सामुदायिक भवन में कुल पांच साक्षात्कार कक्ष बनाए गए थे, जहां दूर दराज व स्थानीय इलाकों से आए सैकड़ों अभ्यर्थी साक्षात्कार में शामिल हुए हैं।
इसी तारतम्य में चालक पद के लिए आज 40 अभ्यर्थियों का साक्षात्कार लिया गया। कक्ष प्रभारी न्यायाधीश गण ने चालक पद के लिए आए अभ्यर्थियों के वाहन चलाने की दक्षता को भी परखा। ड्राइविंग टेस्ट में शामिल कुछ ने उम्दा प्रदर्शन भी किया। अब देख सकते हैं कि उम्दा प्रदर्शन मतलब बेढंगा प्रदर्शन किया, जबकि कईयों ने हड़बड़ाहट में ज़्यादा एक्सीलेटर दबा दिए कोई। तो देख सकते हैं यही है, अगर आजकल के युवा पीढ़ी रहते हैं तो ये सब जो स्टीयरिंग का जो दिक्कत आ रहा है इन लोगों को, तो क्या है कि आजकल के युवा पीढ़ी ऐसे हैं कि ड्राइविंग लाइसेंस भले ही ना हो लेकिन वो गाड़ी अच्छे से चला लेते हैं। तो जो भी स्टूडेंट ऐसे थे जो कि ncl से या फिर कहीं से अप्रेंटिस कर रखा था, उनको ही अगर ले लिए होते हैं या जिनके पास हैवी ड्राइविंग लाइसेंस था उनको ले लिए होते हैं तो भी वो अच्छे तरीके से कर सकते थे युवा पीढ़ी। और वैसे भी ये लोग साल भर के बाद जब निकाल दिए जाएंगे फिर ऑटोमेटिक उनको नए स्टूडेंट को लेना ही पड़ेगा। तो क्यों ना रिटायर वाले जिनको आराम कर रहे थे उनको आराम ही करने देना चाहिए था, और जो बेरोजगार युवा बैठे हैं उनको जॉब देने की जो ज़रूरत है कम से कम उनका भरपाई कर दिए होते हैं तो, तो इन्हें क्या है कि भर्ती प्रक्रिया में ये जो समय लग रहा है ये इनको दोहराना ना पड़ता, क्योंकि देखिए ये लोग जो साल भर के ले, ले रहे हैं इसमें भी समय दे रहे हैं, ये लोग समय लग रहा है, और नए भर्ती करेंगे साल भर बाद उसमें भी इनका समय जाएगा। इसलिए क्यों ना इन लोगों की जगह पर अगर नए भर्ती ले लिए होते हैं तो बेरोजगारी की जो समस्या है वो भी थोड़ी कम हो जाती और नए स्टूडेंट भी खुश रहते हैं। और ये हो गया कि ड्राइविंग टेस्ट में शामिल कुछ ने उम्दा प्रदर्शन किया, जबकि कईयों ने हड़बड़ाहट में ज़्यादा एक्सीलेटर दबाएं और स्टीयरिंग घुमाव में लड़खड़ाते देखे गए। तो देखिए जो बुजुर्ग लोग हो चुके हैं और उनको फिर से जब स्टीयरिंग पे बैठाया जाएगा तीन साल के बाद तो कुछ ना कुछ तो दिक्कत तो आएगा ही आएगा। इन्हें क्या करना चाहिए था, ये सो ये सब जो दिक्कत आ रहा है, अगर ये नए भर्ती लिए होते हैं, नए अभ्यर्थियों को लिए होते हैं जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस है उनको लिए होते हैं, तो ये सब दिक्कत ना देखने को मिलता है इन लोगों को, और वो काफ़ी अच्छे तरीके से नए स्टूडेंट प्रदर्शन भी करते हैं। कुछ अभ्यर्थियों की धड़कनें साक्षात्कार के दौरान अनियंत्रित भी होना बताया जाता है, तो धड़कनें भी अनियंत्रित हो जाएंगी। और यहाँ पर देखिए दोपहर बाद तक चलता रहा साक्षात्कार। साक्षात्कार के दूसरे दिन रविवार को विभिन्न कक्ष पर सुबह निर्धारित समय पर अभ्यर्थी पहुंच गए थे। गौरतलब है कि ग्यारह रिक्त चतुर्थ श्रेणी पद चालक, प्यून और मालिक के लिए अभ्यर्थियों द्वारा भाग्य आजमाइश का दौर दोपहर बाद तक जारी रहा। हालांकि कुछ कक्ष पर बड़ी तीव्र गति से साक्षात्कार आयोजन एक बजे तक हो गए थे। अभ्यर्थियों के दस्तावेज प्रत्येक कक्ष पर जांच पश्चात ही साक्षात्कार कक्ष में भेजा जा रहा था। कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का भी ध्यान विशेष तौर पर रखा गया था। उधर साक्षात्कार बाद घर वापसी के लिए अभ्यर्थियों द्वारा बस व रेलवे स्टेशन का रुख किया गया। जानकारी के अनुसार साक्षात्कार के परिणाम घोषित बाद में किए जाएंगे। साक्षात्कार कक्ष पर इस दौरान कई सावधानियों के साथ गोपनीयता भी बरती जा रही थी। तो देख सकते हैं यही सब जो है कि ये लोग जो लोग घर पर बैठे थे, अब वो फिर से अगर इनको काम करने के लिए अगर कहा जाएगा तो इनको रिकवर करने में जितना समय लगेगा उतने समय में ये लोग नए भर्ती निकाल के चाहे होते तो ये सब कर सकते थे। अगर ये लोग संविदा पे साल भर के लिए रख रहे हैं कोई बात नहीं, अगर यही नए स्टूडेंट को संविदा पर साल भर के लिए रख लेते हैं तो भी कुछ बेहतर रहा होता, लेकिन ये संविदा पर भी ये लोग नहीं रखने वाले हैं नए स्टूडेंट को। और जबकि नए स्टूडेंट जो युवा पीढ़ी है ये काफ़ी अच्छे तरीके से इसे हैंडल कर सकते थे, जो भी चालक पद के यहाँ पर वैकेंसी हैं, लेकिन इन्होंने ऐसा किया नहीं। अब इनका क्या कहना है, जो कुछ भी अगर न्यूज़ आता है हम आपको बताते रहेंगे। अगर ऐसे न्यूज़ देखना चाहते हैं ncl से कोई भी अपडेट होगा तो हम आपके पास ज़रूर पहुंचाएंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और वैसे भी दोस्तों कोई भी अपडेट अगर होगा तो हम आपको इस चैनल के माध्यम से बताते रहेंगे, या फिर हमारा एक और Telegram चैनल है जो कि ncl के लिए स्पेशल बनाया गया है, अगर आपने उसे ज्वाइन नहीं किया है तो आप लोग उसे ज़रूर ज्वाइन कर लें। वो जो चैनल है उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। बाकी आप लोग अपना तैयारी करते रहिए। वैकेंसी देखिए 2022 में देखिए हो सकता अगर भर्ती आती है 2022 तक हो सकता आ भी जाए, तो भर्ती प्रक्रिया देखिए ये लोग जो कंप्लीट करेंगे 2023 तक ही कंप्लीट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए ये जो वैकेंसी ले रहे हैं संविदा वाला, ये साल भर के लिए ले रहे हैं। तो साल भर के लिए जब ये लोग रिटायर होंगे इसके बाद ही ये लोग कहीं पर जब रिटायर होंगे तो वैकेंसी खाली होंगी और इनके जगह पर तो वहाँ पर नई भर्तियाँ आने की संभावना है। हालांकि ये लोग जो संविदा पर रिटायर लोगों को ले रहे हैं, इनको भरने के बाद जो भी सीट बचेंगी हो सकता है उस पर नई वैकेंसी आने की संभावनाएं हैं। ठीक, तो 307 पद जो कुछ भी हैं और जो कुछ भी खाली पद और बचे हुए हैं, वैसे भी ncl में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में कर्मचारियों की संख्या में कमी है, तो उनका भरपाई जैसे बहुत ही जल्द हो सकता है हो जाए। और ये लोगों को जल्दबाजी भी है कि क्योंकि इनको काम ज़्यादा मिल रहा है और ये लोग जल्दबाजी में सोच रहे हैं कि हमारा जो उत्पादन है काफ़ी मात्रा में हो, इसलिए ये लोग संविदा पर ले रहे हैं ताकि लोगों को जल्दी से जल्दी क्या हो कि इन लोगों को इजाफा हो उत्पादन में। इसलिए ये सोच रहे हैं कि जो भर्ती प्रक्रिया है इससे हम लोग बच जाएं ताकि हमारा जो उत्पादन है वो बढ़ जाए कुछ समय के लिए। और इसके बाद ये लोग सोच रहे हैं कि भर्ती प्रक्रिया धीरे-धीरे अपना कंटिन्यू चलता रहे। यही सब इन लोगों का कहना है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.